हेलो गाइज, इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा अपडेट लेके आया हूँ। जैसे हम सबको पता है कि अभी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्या कर दिया है, हमारे सिलेबस में से 25% सिलेबस क्या कर दिया है, रिड्यूस कर दिया है। कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से हमें ये गिफ्ट मिला है, ऐसा समझ सकते हैं आप लोग। आइए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि नोटिफिकेशन से देखेंगे कि हमारे economics 12th commerce economics में क्या-क्या चेंजेस हुए, क्या-क्या रिडक्शन हुआ है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला है दोस्तों, इस वीडियो में इस नोटिफिकेशन में क्या किया है दोस्तों, हमको सिर्फ सब कुछ दिया है, मराठी लैंग्वेज में दिया है, तो इसकी चिंता मत कीजिएगा। इसके लिए आपके लिए मैंने इस सबको ट्रांसलेट कर दिया इंग्लिश में, और हम बुक से भी देखेंगे कि इसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। बढ़ते हैं पहले चैप्टर की तरफ। पहला चैप्टर था हमारा दोस्तों इंट्रोडक्शन टू, पहला चैप्टर था introduction to micro and macro economics. Introduction to micro और मैक्रो economics में क्या-क्या एक्सक्लूड हुआ है, तो एक्सक्लूड हुआ है you should know वाला पोर्शन जो था पेज नंबर 1 पे। अब ये you should know वाला पोर्शन कौन सा था, तो ये है you should know वाला पोर्शन दोस्तों, जो पेज नंबर 1 पे है। ये you should know वाला पोर्शन इधर से एक्सक्लूड हो गया, ये आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। ये पूरा की पूरा जो you should know वाला पोर्शन है उसमें से आपको एक भी लाइन अभी नहीं पढ़ना है। चलते हैं आगे। आगे दिया है नोटिफिकेशन में दोस्तों इम्पोर्टेंस ऑफ माइक्रो Economics, बहुत ही ज़्यादा रिलीफ दिया है आपको। इम्पोर्टेंस ऑफ माइक्रो Economics अभी आपको नहीं पढ़ना है। जो हमने रटवा के पढ़ लिए थे, ट्रिक लगा के पढ़ लिए थे, वो कोई भी इम्पोर्टेंस ऑफ माइक्रो Economics आपको नहीं पढ़ना है। आगे देखते हैं चैप्टर 1 में और क्या एक्सक्लूड हुआ है। चैप्टर 1 में एक्सक्लूजन में आगे चलते हैं तो दोस्तों लास्ट पेज पे आ जाते हैं। लास्ट पेज पे है you should know पे हमको माइक्रो Economics और मैक्रो Economics का डिफरेंस था, तो वो भी आपके सिलेबस में अभी नहीं रहा, वो भी एक्सक्लूड हो गया है। और उसके जस्ट ऊपर, उसके जस्ट ऊपर हमने पढ़ा था इंपॉर्टेंस ऑफ मैक्रो Economics, जो 7 पॉइंट हमने इंपॉर्टेंस ऑफ मैक्रो Economics में पढ़े थे, वो कुछ भी अभी आपको नहीं पढ़ना है। तो इस चैप्टर 1 से 4 चीज़ें एक्सक्लूड हुई है दोस्तों, you should know के 2 पोर्शन और importance of micro economics and macro economics का एक एक पोर्शन। अभी बढ़ते हैं और नोटिफिकेशन की तरफ। नोटिफिकेशन में आ गए दोस्तों हम लोग। पहला चैप्टर हमने कवर अप कर लिया। दूसरा है उपयोगिता विश्लेषण, मतलब इंग्लिश में यूटिलिटी एनालिसिस, उसमें क्या-क्या एक्सक्लूड हुआ है। तो पहली चीज़ एक्सक्लूड हुई है, तो पहली चीज़ एक्सक्लूड है दोस्तों you should know वाला पोर्शन। मराठी में ये तुम्हाला माहित हवं एक्सेट्रा, तो you should know वाला पोर्शन आपके एग्जाम में अभी नहीं आएगा। और significance of law of DMU वो भी आपके पोर्शन में नहीं आएगा। एक बार बुक में से देख लेते हैं ये क्या-क्या पोर्शन था, ये सब जो एक्सक्लूड हुआ है।
पहला था यू शुड नो वाला पोर्शन में आपको मिलेगा पेज नंबर 11 पे। पेज नंबर 11 पे डायरेक्टली चलते ये जो था दोस्तों, ये जो मैथमेटिकल इक्वेशंस हमको देके रखे थे यू शुड नो वाले पोर्शन में कि टी यू और एम यू का डिफरेंस एक्सेट्रा और उनके मैथमेटिकल इक्वेशन अभी नहीं पढ़ना है, कुछ काम का नहीं है अभी। उसके बाद है significance of DMU, significance of DMU, law of DMU हम लोगों ने पढ़ा, सिग्निफिकेंस ऑफ डीएमयू। आगे बढ़ते हैं, सिग्निफिकेंस ऑफ डीएमयू में हमें सिग्निफिकेंस ऑफ डीएमयू में कुछ भी नहीं पढ़ना है दोस्तों, पूरा की पूरा एक्सक्लूड हो गया है। जो भी ये पाँच छः पॉइंट थे, जो भी चार पॉइंट थे, ये सारे के सारे एक्सक्लूड हो गए। तो चैप्टर टू में खुशखबरी की बात यह है कि सिग्निफिकेंस ऑफ डीएमयू हट गया है और जो मैथमेटिकल रिलेशनशिप था टीयू और एमयू का वो भी हट गया है। आगे बढ़ते हैं और हमारे नोटिफिकेशन की तरफ। नोटिफिकेशन में चैप्टर नंबर थ्री है दोस्तों, मागणीचे विश्लेषण मतलब डिमांड एनालिसिस। अभी डिमांड एनालिसिस में दो चीज़ें एक्सक्लूड हुई है, वो दो चीज़ें कौन कौन सी है? तो पहला है reasons for downward sloping of a demand curve, reasons for downward sloping of a demand curve. एक बार हमारे बुक में से देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, इधर आ गए हम लोग reasons for downward sloping of a demand curve में हमने इतने सारे पॉइंट पढ़े थे, पांच पॉइंट पढ़े थे जिसमें रीजंस फॉर क्यों डाउन डिमांड कर्व डाउनवर्ड होता है, ये रीजंस हमने देखे थे। इसमें से कुछ भी आपको एग्जाम के लिए नहीं पूछा जाएगा, बट इंटरनल असेसमेंट के लिए आपके कॉलेज की कोई एग्जाम होगी उसमें अगर ये पूछा जा सकता है। और एक है दोस्तों पेज नंबर 25 में, पेज नंबर 25 पे आते हैं हम लोग। ये रहा आपके सामने पेज नंबर 25। पेज नंबर 25 में जो इतना लास्ट का पोर्शन है, जो दो पैराग्राफ दिए थे हमें डिमांड और एग्रीगेट डिमांड में, वो हो गया है दोस्तों एक्सक्लूड। तो चैप्टर नंबर थ्री ऐसे एक्सक्लूड हुआ है reasons for downward sloping of demand curve. And next part है यू शुड नो जो पेज नंबर 25 पे दिया है। आगे बढ़ते हैं कि आगे नोटिफिकेशन में क्या लिखा है। नोटिफिकेशन में आगे है थ्री बी मागणीची लवचिकता मतलब elasticity of demand. Elasticity of demand में बहुत कुछ दोस्तों, बहुत कुछ एक्सक्लूड हुआ है। देखते हैं और कि क्या क्या एक्सक्लूड हुआ है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में दोस्तों एक्सक्लूजन के लिए हमें बढ़ना पड़ेगा पेज नंबर 27 पे। पेज नंबर 27 पे आप लोग आ जाइए। ये जो यू शुड नो वाला पोर्शन है, यू शुड नो वाला पोर्शन है, पूरा की पूरा पोर्शन एक्सक्लूड हो गया है। ये तीनों हमको अभी नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट है पेज नंबर 28। पेज नंबर 28 पे भी जो यू शुड नो वाला पोर्शन है वो भी हमें अभी नहीं पढ़ना है, ये भी हो गया है हमारे सिलेबस से एक्सक्लूड। पेज नंबर 33 नेक्स्ट आ जाइए, पेज नंबर 33 पे।
पेज नंबर थर्टी थ्री पे दोस्तों ये है factors of influencing the elasticity of demand. ये सभी फैक्टर्स क्या हो गए, एक्सक्लूड हो गए। ये नौ के नौ फैक्टर, इसमें से एक भी फैक्टर हमें अभी नहीं पढ़ना है। उसके आगे ही, उसके आगे ये यू शुड नो वाला पोर्शन, ये भी हमें नहीं पढ़ना है। और उसके आगे के पेज पे है importance of elasticity of demand, ये तक के हमें नहीं पढ़ना है। मतलब इस चैप्टर में से ऑलमोस्ट बहुत सारा पार्ट क्या हो गया है, एक्सक्लूड हो गया है। इस चैप्टर में आपको मैं बोल सकता हूँ बम्पर बोनांजा दिया गया है और इस चैप्टर में बहुत सारा पार्ट क्या कर दिया है, एक्सक्लूड कर दिया है। अभी और जाते हैं हमारे नोटिफिकेशन की तरफ। ये नोटिफिकेशन दोस्तों मराठी में है, इसके लिए आपको इधर ट्रांसलेट करके मैं दे रहा हूँ और आपको ये मराठी का नोटिफिकेशन पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं एक लिंक भी दे दूंगा जिस पेज पे मैंने पूरे इंग्लिश के पॉइंट्स भी लिख दिए। चौथा चैप्टर है दोस्तों पुरवठा विश्लेषण सप्लाई एनालिसिस। उसमें क्या हुआ है, दो जो यूनिट्स है वो डिलीट हुए, एक्सक्लूड हुए, वो दो कौन से यूनिट है देख लेते हैं। पहला आते हैं page number thirty nine, page number thirty nine पे आ जाइएगा सब लोग। पेज नंबर थर्टी नाइन पे दोस्तों है डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई। जैसे हमने डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड देखे थे वैसे डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई है। आठ पॉइंट्स है डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई के, ये सभी के सभी आठों के आठों पॉइंट्स क्या हो गए, एक्सक्लूड हो गए। उसके आगे आते हैं पेज नंबर फोर्टी थ्री पे। पेज नंबर फोर्टी थ्री पे है दोस्तों यू शुड नो वाला पोर्शन। ये जो यू शुड नो वाला पोर्शन है अब ये भी आपको नहीं पढ़ना है। मतलब पेज नंबर, मतलब chapter number four supply analysis से डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई और यू शुड नो वाला पोर्शन क्या हो गया है, कट हो गया है। तो ये थे दोस्तों हमारे पहले चार चैप्टर के एक्सक्लूजन। इसके के आगे के एक्सक्लूजन जो है हम इस वीडियो के पार्ट टू में कवर अप करेंगे। जब हम लोग आगे आगे बढ़ेंगे वैसे हम लोग इस एक्सक्लूजन को छोड़ते हुए ही पढ़ाई करेंगे इस बार। तो आप सभी को अभी पढ़ाई करने के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। अभी बहुत सारा जो सिलेबस है दोस्तों वो कम हो गया है, तो आपकी पढ़ाई भी और जोर शोर से होनी चाहिए। Thank you so much.